Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं बताऊंगी आप कैसे सॉफ्ट और स्पंजी uttapam बना सकते हैं। बहुत सिंपल है और बहुत हेल्दी ऑप्शन है आपके ब्रेकफास्ट के लिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल मिमीज़ किचन को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। Uttapam बनाने के लिए हमें चाहिए डोसा बैटर। डोसा बैटर जितना अच्छे से फर्मेंट किया हुआ होगा uttapam उतना ही अच्छे बनेंगे। तो इसे अच्छे से फर्मेंट करना बहुत ज़रूरी है। आप चाहे तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं, मैंने वहाँ पे how to make dosa batter की रेसिपी दे रखी है और मैंने ये उसी तरह से बनाया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी है तो मुझे उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी एडजस्ट करनी है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इसको रनी नहीं बनाना है। और एक बात, जब भी आप डोसा बैटर को फर्मेंट करने के लिए रखेंगे तो उसमें नमक नहीं मिलाना है और थोड़ी गाढ़ी रखें, क्योंकि बाद में आप उसकी कंसिस्टेंसी पानी डाल के एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि उससे बहुत अच्छे से फर्मेंट होगा आपका जो बैटर है। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए हमें uttapam बनाने के लिए। तो अब ये तैयार है। अब एक तवे को गरम करते हैं। जब तवा गरम हो जाएगा तो उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और उसे ऐसे टिश्यू पेपर से पोंछ लेंगे। फिर थोड़ा सा पानी का छींटा मारना है और बिल्कुल सेंटर पे हम डालेंगे अपना डोसा बैटर। इसे ऐसे थोड़ा सा फैला दें। Uttapam बेसिकली सॉफ्ट पैनकेक की तरह होता है। थोड़ा सा तेल भी डालना है हमें इस तरह से। फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखा है मैंने। और अब देखेंगे इसमें बबल्स आने शुरू हो चुके हैं। अब नीचे से चेक करते हैं, ये ब्राउन हो चुका है, तो अभी इसे हम पलट देंगे। और अभी दूसरी तरफ से भी इसे हमें थोड़ा पका लेना है। यहाँ पे मैं सादा uttapam बना के दिखा रही हूँ पहले। ये बन चुका है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब कुछ वेजीज काट लेते हैं, जैसे कि प्याज, टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्च भी डालते हैं, धनिया की पत्ती।
अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई और वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कैप्सिकम। येलो कैप्सिकम बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। थोड़ा सा पानी का छींटा मारना है और फिर उसका जो बैटर है उसे सेंटर पे देना है। इसे थोड़ा सा फैला लेते हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस जैसे मैंने पिछले वाले में बताया था। इसमें बस मैं वेजीज ऐड कर रही हूँ। बेसिकली uttapam में वेजीज होती ही हैं। अब थोड़ा सा तेल डालना है। अब जब तक कि ना नीचे से ब्राउन हो जाता है इसे पकाना है। जब ये ब्राउन हो जाएगा इसे हम पलट देंगे। बहुत ही हेल्दी होता है ये, ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। बहुत जल्दी भी बन जाता है। बस आपको डोसा बैटर बना के रखना है। इसे आप नारियल की चटनी, चने दाल की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को इसे आप सॉस के साथ दे सकते हैं। अब ये दूसरी तरफ भी तैयार हो चुकी है, तो इसे पलट देते हैं। अब इसे अभी प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह बाकी के uttapam भी तैयार कर लीजिए। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए आप मिनी uttapam बना सकते हैं। बच्चों को ऐसी चीज़ें बहुत पसंद आती है जो छोटी होती है। इसमें आप वेजेस डाल दें, थोड़ा सा तेल। बहुत ही सिंपल और क्विक रेसिपी है ये। बस ये भी बन के तैयार है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching.